दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपसे बात करेंगे कि अगर आपके Flipkart एप्लीकेशन में आपका कोई भी ऑर्डर out of delivery हो चुका है और उसे आप कैंसिल करना चाहते हैं तो कैसे आप कैंसिल करेंगे। यानी कि मान लीजिए आपका प्रोफाइल पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद अपने ऑर्डर पर आप क्लिक करते हैं। जब आप ऑर्डर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सारे के सारे ऑर्डर आपको दिखाई देते हैं। जैसे कि हमारे पास एक ये ऑर्डर है और ये ऑर्डर हमें आज ही रिसीव होने वाला है, लेकिन ये ऑर्डर हमारा out of delivery हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो आखिरकार out of delivery order को कैंसिल करने का तरीका क्या होता है, इसे कैंसिल कैसे करना है अगर आपको नहीं लेना है, तो यहाँ पर आप दो तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को कैंसिल करने के लिए, और दोनों तरीके 101% वर्क करते हैं। तो सबसे पहला तरीका है कि अपने ऑर्डर पर आप आ जाइएगा, आने के बाद यहाँ पर मिलेगा चैट विथ अस और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा where is my order, get delivery agents number. उसके बाद यहाँ पर मिलेगा मोर ऑप्शन और आपको मोर ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके सामने दिखाई देगा कैंसिल माई ऑर्डर का ऑप्शन और आपको फिर इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो आपका ऑर्डर होगा वो कैंसिल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है the delivery agent is on the way to deliver your product, if you do not when want the item you can reject it at the time of delivery, your product has not been cancelled. यानी कि आपका प्रोडक्ट कैंसिल नहीं हो सकता है, आपका जो प्रोडक्ट है वो ऑन द रोड है, यानी कि डिलीवरी बॉय लेकर आ रहा है, बस आने ही वाला है। तो फिर आप यहाँ से आ जाइएगा बैक। बैक आने के बाद एक ऑप्शन और मिल जाता है, जैसा कि आपको यहीं पर मिलेगा। जैसे हम फिर से अपने ऑर्डर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है कॉल करने का। ये आपका डिलीवरी एजेंट्स का नंबर है, तो इस नंबर पर आप कॉल करिएगा और कॉल करते समय आपसे पिन पूछा जाएगा, तो अपना ये वाला पिन बताइएगा 124। जैसे आप ये पिन बताएंगे और उसके बाद आपका जो ऑर्डर होगा वो आपका डिलीवरी एजेंट से कैंसिल कर देगा। तो ये हो गया पहला तरीका, इसमें मैंने आपको दो प्रोसेस बता दिए हैं। अब बात करते हैं दूसरा तरीका कौन सा है। तो दूसरा तरीका आपका यही है, डायरेक्ट आपके पास जब एजेंट्स का कॉल आएगा तो उस कॉल को आप रिसीव करिएगा, लेकिन उनसे आप बता दीजिएगा कि हमें ये ऑर्डर नहीं लेना है, हम अपने घर पर नहीं हैं या कुछ भी प्रॉब्लम है उसे आप बता देंगे एजेंट्स को, तो आपका प्रोडक्ट कैंसिल हो जाएगा। लेकिन अगर आपका फिर भी कैंसिल नहीं होता है तो अपने प्रोडक्ट को आप रिसीव करने ना जाइएगा, अब आपका ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यार अगर आपने अपना प्रोडक्ट ऑनलाइन या आपने पैसे पहले दे दिए हैं और आपका पैसा कैसे मिलेगा रिफंड, तो इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं मिलेगा। जैसे ही आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, जहां से आपने पेमेंट किया होगा, जैसे कि मैंने यहां पर इसको पेमेंट किया है अपने क्रेडिट कार्ड से, यहां पर आपको दिख रहा होगा। तो अगर हमारा ये ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा तो हमारे क्रेडिट कार्ड के अंदर हमारा पैसा आ जाएगा ऑटोमेटिक। तो ये पूरा प्रोसेस है जिसका आप फॉलो कर सकते हैं और अपने आउट ऑफ डिलीवरी प्रोडक्ट को कैंसिल करा सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हों तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।